बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my kitchen. आज मैं आपसे samosa और roll patti की रेसिपी शेयर करूंगी जो बहुत ही आसानी से आप घर में बना सकते हैं। बहुत ही इजी है इसको बनाना और बहुत ज़बरदस्त ये घर में तैयार होते हैं। तो चलिए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो मैदा लिया है। इसके अंदर अब मैं नमक ऐड करूँगी हस्ब ज़ायका। मिक्स कर लूँगी दोनों चीज़ों को। थोड़ा थोड़ा पानी इसमें ऐड करूँगी और इसका एक मैं सख्त सा डो तैयार कर लूँगी। रेगुलर जो हम आटा गूंथते हैं रोटियों के लिए, उससे थोड़ा सा इसको हम टाइट गूनेंगे। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैं इसको गूंद रही हूँ।
तो ये देखिए आटे को मैंने अच्छे से गूंद लिया है और ये देखिए इस तरीके से इसको सख्त होना चाहिए। अब इसको मैं कवर कर दूंगी और तकरीबन आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ दूंगी। तो तकरीबन आधा घंटा हो गया इसको रेस्ट पर मैंने छोड़ा हुआ था। आइए अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए आटा बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। इसको एक दफ़ा फिर से मैं इस तरीके से कर लूँगी और अब इसके मैं छोटे-छोटे से पेड़े तैयार कर लूँगी। जितना बड़ा आपका तवा है उस हिसाब से छोटे-छोटे से बॉल्स बना लें आप। तो ये देखिए मैं अपने तवे के हिसाब से इस तरीके से इतने इतने बॉल बना रही हूँ
और इसी तरीके से मैं बाकी के भी बॉल्स तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए सारे बॉल्स मैंने तैयार कर लिए हैं। अब मैं एक बॉल उठाऊंगी और इसको इस तरीके से मैदे में लगाऊंगी और थोड़ा सा डस्ट करूंगी काउंटर पे और इसकी मैं रोटी बेल लूँगी। जिस तरीके से हम रेगुलर रोटी बेलते हैं उसी तरीके से मैं इसकी रोटी बेल लूँगी। देखिए इस तरीके से। और इसको एक तरफ रखती जाऊंगी और इसी तरीके से बाकी की भी रोटियां तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए सारी रोटियां मैंने तैयार कर ली हैं। अब इसके ऊपर मैं इस तरीके से ब्रश से ऑयल लगा लूँगी अच्छे से। तो ये देखिए चारों तरफ अच्छे से मैं इसमें ऑयल लगा रही हूँ। ऊपर से मैदा डस्ट करूँगी
और दूसरी रोटी को उठाकर उसके ऊपर इस तरीके से रख दूँगी।
इसके किनारे एक दूसरे के ऊपर मैं बराबर कर रही हूँ इस तरीके से। तो ये सारे किनारे मैंने बराबर कर लिए हैं। अब दोबारा से इसके ऊपर ऑयल लगाऊंगी।
और अगेन इसके ऊपर मैदा डस्ट कर दूँगी।
अब ये आपकी मर्ज़ी पे डिपेंड करता है कि आप कितनी रोटियों की पट्टी बना रहे हैं। तो मैं यहाँ पर पाँच रोटियाँ इस्तेमाल कर रही हूँ एक वक्त में। तो ये देखिए आपको अच्छे से समझ आ चुकी होगी कि मैं एक रोटी रख के उसके ऊपर इस तरीके से ऑयलिंग कर रही हूँ और ऊपर से इसके मैदा छिड़क रही हूँ। तो ये चार रोटियाँ हमने तैयार कर ली हैं। तो आखिरी रोटी जब मैं इसके ऊपर रखूँगी तो उसके ऊपर हमने ऑयल नहीं लगाना, बस ये किनारे मैं बराबर कर लूँगी इस तरीके से। उसके बाद हल्के हाथों से मैं रोटी को बेल लूँगी। तो ये देखिए बहुत ध्यान से आपने इस टाइम पे इसको बेलना है कि सारे किनारे एक जैसे हों, कहीं से मोटा और कहीं से पतला ना हो। तो चारों तरफ से मैं अच्छे से इसको बेल लूँगी। तो ये देखिए अच्छे से मैंने बेल ली है इस रोटी को। अब मैं इसको उठाकर आराम से बिल्कुल और तवे पे रख दूँगी इस तरीके से। तवे को मैंने थोड़ा सा पहले गरम करने रख दिया था। तो अब मैं ये आराम से इसमें रोटी डाल दूँगी। रोटी को हमने बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना, बस पंद्रह से बीस सेकंड के लिए एक तरफ से पकाऊंगी। बेसिकली हमने इसको सेकना है, पकाना नहीं है। तो अब इसको मैंने पलट दिया इस तरीके से। तो दूसरी साइड से भी पंद्रह से बीस सेकंड के लिए मैंने इसको सेक लिया है। तो इसको अब मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी बड़ी इस तरीके से। तो अब गरम गरम ही इसकी जो रोटियां हैं वो मैं अलहदा कर दूँगी। ये देखिए कितने आराम से ये अलहदा हो रही हैं और ये देखिए कितने ज़बरदस्त से हमारी roll patti तैयार हुई है। ये देखें कितनी ये नरम और कितनी सॉफ्ट बनी है। तो इसी तरीके से मैं बाकी की रोटियां भी अलहदा कर लूँगी। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त ये तैयार हुई हैं घर में। बहुत ही कम वक्त में बहुत आसानी से हमने roll और समोसे की पट्टियाँ घर में तैयार कर ली हैं। तो आइए अब मैं
roll के लिए पट्टी बनाना सिखाती हूँ आपको।
तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले रोटी को इस तरीके से हाफ़ किया है और इसको इस तरीके से कट कर लूँगी। आप चाहें तो छुरी की मदद से भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ कटर का इस्तेमाल किया है।
तो रोटी के हाफ़ हिस्से को भी मैं हाफ़ कर दूँगी दोबारा से और इस तरीके से इसकी जो लाइन है इसके ऊपर मैं कट लगा दूँगी। ये देखिए इस तरीके से। बाकी को भी मैं इसी तरीके से कट कर लूँगी।
तो ये देखिए ज़बरदस्त ही हमारी roll की पट्टियाँ तैयार हैं। अब samosa sheets बनाना बताऊंगी मैं आपको। तो यहाँ पर मैं पहले इसके सारे किनारे अलहदा कर लूँगी, जो एक्स्ट्रा किनारे हैं
इस तरीके से। तो ये देखिए ऊपर के भी मैं किनारे अलहदा कर लूँगी और साइड से भी।
तो देखिए सारे किनारे मैंने अलहदा कर दिए हैं। अब मैं तीन तीन इंच पे निशान लगा दूंगी, क्योंकि हमें roll की जो चौड़ाई है वो तीन तीन इंच की चाहिए। तो इस तरीके से मैं तीन तीन इंच पर निशान लगा रही हूँ और लंबाई में हमें ये नौ इंच की चाहिए। तो अब मैं कटर की मदद से इसको इस तरीके से कट कर लूँगी। आप चाहें तो छुरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं यहाँ पर कटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इसी तरीके से मैं बाकी की भी कटिंग कर लूँगी। ये देखिए ज़बरदस्त ये हमारी जो roll पट्टियाँ वो रेडी हैं। कितनी नरम और कितनी ज़बरदस्त ये तैयार हुई हैं, बहुत आसानी से ये बन गई हैं। आपने देखा कि बहुत ही कम टाइम लगा है इनको बनाने में
और ज़बरदस्त ये पट्टियाँ तैयार हो गई हैं। तो ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत कम टाइम लगता है इनको बनाने में और बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट आता है इनका।
तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इनको घर में।
तो जो इनके किनारे हमने अलहदा किए थे इनको हम ज़ाया नहीं करेंगे, बल्कि इनको फ्राई कर लेंगे और इनकी पापड़ी तैयार कर लेंगे और इनको हम चाट और दही फुल्कियों में डाल के इस्तेमाल करेंगे। तो इनको आप फ्राई कर लें और एक एयर टाइट डब्बे में डाल के रख दें। पंद्रह से बीस दिन तक आप इनको ईज़िली यूज़ कर सकते हैं। तो आपने देखा कि कितनी ज़बरदस्त ये हमारी roll और samosa patti तैयार हुई है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर पहली दफ़ा मेरे चैनल पे आएँ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।